नमस्कार, news india देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ नीतू गुप्ता। ओडिशा के बालासोर में कल ट्रेन जो हादसा हुआ उसकी हर एक जानकारी news india सुबह से लेकर आप तक पहुंचा रहा है। हर एक अपडेट आप तक पहुंचा रहा है कि स्थिति वहां पर किस तरह की अब बनी हुई है। इस बीच एक बड़ी जानकारी आपको दे दें कि बालासोर हादसे पर पीएम नरेंद्र मोदी की लगातार नजर बनी हुई है। PM MODI की अध्यक्षता में उच्च स्तरीय बैठक हुई और इस बैठक में गृहमंत्री समेत तमाम अधिकारी मौजूद हैं। इस हादसे की जानकारी पीएम नरेंद्र मोदी ने ली है। हादसा जिस तरह से हुआ उसके बाद की स्थिति क्या है, सिचुएशन को, हालात को किस तरह से वहां संभाला जा रहा है, इसकी जानकारी ली गई है। पीएम नरेंद्र मोदी ने जानकारी ली है। इस बैठक में गृहमंत्री अमित शाह भी मौजूद हैं, बैठक आप दे सकते हैं, और रेल विभाग के कई अधिकारी भी इस बैठक में मौजूद रहे जिनके साथ ये बैठक की गई है। अगर हम ओडिशा के बालासोर की बात करें, जिस तरह से ये हादसा हुआ ये भी हम आपको दिखा रहे हैं, समझाने की कोशिश करें कि कैसे कल देर शाम ये हादसा हो गया। 3 ट्रेनों की टक्कर में अब तक 238 लोगों की मौत हो चुकी है, 900 से ज्यादा लोग घायल हैं, अस्पताल पहुंचाया गया है। बेंगलुरु हावड़ा सुपरफास्ट के 10-12 डिब्बे पटरी से उतरे। बेंगलुरु हावड़ा सुपरफास्ट की बोगियां दूसरे ट्रैक पर गिर गई और उसके बाद देखिए क्या कुछ हुआ वो भी हम आपको दिखा रहे हैं। पटरी से उतरे डिब्बों से कोरोमंडल एक्सप्रेस टकरा गई। ग्राफिक्स के जरिए भी समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि हादसा कैसे हुआ। कोरोमंडल एक्सप्रेस के डिब्बे बगल के ट्रैक पर पलट गए और बगल के ट्रैक पर पलटने की वजह से जो तीसरे ट्रैक पर खड़ी मालगाड़ी थी उससे कोरोमंडल के डिब्बे टकरा गए, जिसकी वजह से यह हादसा हो गया। तो कुल मिलाकर हादसा तो इस तरह से हुआ है। हादसे की तस्वीर भी हम आपको दिखा रहे हैं। अभी पर भी वहां अगर देखा जाए तो जो ट्रेनें हैं जिस तरह से शत विशत हालत में है वो उसी तरह से है, क्योंकि सबसे पहले प्रायोरिटी यही आती है कि जितने लोग भी फंसे हुए हैं उन सभी लोगों को बाहर निकाला जाए। 238 शवों को बरामद कर लिया गया है, 900 से ज्यादा लोग घायल हैं। ऐसे में रेल विभाग लगातार चौकन्ना नजर आ रहा है। रेल मंत्री वहां की स्थिति का उन्होंने भी जायजा लिया। इसके साथ ही साथ जो दूसरे रेल विभाग है ओडिशा की अगर हम बात करें तो जो परिवार फंसे हुए वहां पर वो भी रेल विभाग मदद के लिए आगे आए हैं। लोगों को मुआवजे का ऐलान भी किया गया है। घायलों को 50,000 रुपए तुरंत हॉस्पिटल में दे दिए गए हैं। तो ये ऑपरेशन हादसा हम आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि ये रेल हादसा कैसे हो गया और अब इस रेल हादसे पर कई तरह के सवाल भी उठ रहे हैं। क्या पटरियों के रूटीन जांच की लापरवाही सामने आ रही है, इस पर भी ये सवाल उठ रहा है, जांच करने का ये विषय बना हुआ है। क्या पटरियों के साथ कोई छेड़छाड़ हुई है, क्योंकि जिस तरह से ये ट्रेनें हुई हैं हादसे का शिकार, ये इस साल का सबसे बड़ा ट्रेन हादसा। क्या तेज रफ्तार की वजह से डिरेल हुई ट्रेन, क्या ट्रेनों में एंटी कॉलिजन सिस्टम कवच लगा था, ये सवाल भी उठ रहा है, क्योंकि इस तरह का हाईटेक जो सिस्टम है वो लगाया जाता है। अगर कवच था तो फिर टक्कर कैसे हो गई इन तीनों ट्रेनों की, ये भी एक बड़ा सवाल उठता है। बेंगलुरु हावड़ा सुपरफास्ट के 10-12 डिब्बे पटरी से उतर गए और ये देखिए अब किस तरह से घायलों का इलाज यहाँ पर चल रहा है वो भी हम एक तरफ आपको दिखा रहे हैं। तो दो बातें कि आखिर ये हादसा कैसे हो गया, हादसे से जुड़े सवाल भी उठ रहे हैं, क्या वो इंतजाम नहीं थे, वो बंदोबस्त नहीं थे और बंदोबस्त होने की कमी की वजह से ये हादसा हुआ है। वहीं दूसरी तस्वीर हम आपको ये भी दिखा रहे हैं, इस वक्त जो घायल हॉस्पिटल में हैं उनको लगातार उपचार पहुंचाया जा रहा है। कोशिश यही हो रही है क्योंकि जितने भी घायल हैं उन सभी को जल्द से जल्द उचित जो उपचार है वो दिया जा रहा है, इलाज दिया जा रहा है कि वो ठीक हो। क्योंकि आप समझिए जिस तरह से यह हादसा हुआ, जो लोग घायल हैं वो सिर्फ घायल नहीं हैं, वो गंभीर अवस्था में हैं, उनकी हालत गंभीर बनी हुई है, इसीलिए डॉक्टर भी लगे हुए हैं। कई डॉक्टरों का पैनल जो है वो ग्रुप के तौर पर भी काम कर रहा है। अलग अलग तरह से डॉक्टर की जो टीमें हैं वो बट गई हैं क्योंकि 900 से ज्यादा लोग हॉस्पिटल में हैं। ऐसे में समझिए कि हर एक घायल के पास डॉक्टर का होना बहुत जरूरी है। उनकी स्थिति क्या है, किस तरह से उनकी ब्लीडिंग अगर किसी की हो रही है तो क्या उपचार देना है, इसीलिए डॉक्टर भी एक पांव पे खड़े इलाज कर रहे हैं। अब इस बीच इस पूरे मामले को लेकर अगली बड़ी खबर मिल रही है कि मृतकों का आंकड़ा बढ़कर अब 261 पहुंचा है। देखिए ये रेस्क्यू ऑपरेशन कल देर शाम से ही जारी है, रात भर रेस्क्यू ऑपरेशन चला, फिर सुबह रेस्क्यू ऑपरेशन चला। मृतकों की संख्या बढ़ गई है, 261 शव बरामद किए गए हैं। हादसे में 900 से ज्यादा लोग घायल बताए जा रहे हैं। बेहद दर्दनाक ये हादसा, तीन ट्रेनों की टक्कर हुई और इन तीन ट्रेनों की टक्कर में देखिए जो मरने वाले लोगों की संख्या है वो लगातार बढ़ती जा रही है। कुछ और शव भी वहां पर एनडीआरएफ की टीम ने बरामद किए हैं और कहा जा रहा है कि जो ट्रेन जो है, जो पटरियां हैं वो एक दूसरे के ऊपर चढ़ी हुई है और उसके बीच से लोगों को निकालना, डेड बॉडीज निकालना बहुत मुश्किल है। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी वहां पर पहुंची हुई हैं, तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। हालात को जानने के लिए ममता बनर्जी वहां पर पहुंची हैं। ये देखिए, पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी हादसे वाली जगह पहुंची, स्थितियों को उन्होंने जाना। दो तस्वीर इस वक्त हम दिखा रहे हैं। पहली तस्वीर ऊपर से ली गई है, क्रेन पहुंचा हुआ है, वहां पर इन डिब्बों को अलग करने की कोशिश की जा रही है ताकि उसके नीचे जो लोग फंसे हुए हैं, जो डेड बॉडीज फंसी हुई हैं, उनको निकाला जाए। दूसरी तस्वीर बिल्कुल बेहद नजदीक से आपको दिखाई जा रही है कि कैसे ये तीनों ही ट्रेन जो है एक दूसरे के ऊपर चढ़ी हुई हैं। इनको फिलहाल अभी अलग करना बहुत मुश्किल है और प्रायोरिटी यही है कि जितने लोग फंसे हुए हैं उन सभी लोगों को निकाला जाए। घटनास्थल पर इस वक्त संवाददाता प्रताप भारती हमारे साथ जुड़ गए हैं। अब क्या स्थिति है, सबसे पहले मुझे ये समझाइए, वहां पर क्या हालात है?
जी, अभी उसी तरह की रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है और अभी जानकारी मिली है कि ममता बनर्जी अभी अभी पहुंचे हैं। तो कि वो ज्यादातर वो जैसे कि वो हावड़ा स्टेशन से निकलता है तो ज्यादातर लोग वेस्ट बंगाल के होते रहते हैं, शायद ये सोच के वो ममता बनर्जी और उससे पहले भी उनके कोई कई मिनिस्टर को भेजे थे सुबह, फिर वो अभी खुद आके पहुंचे हैं उसको स्थिति और हालात को देखने के लिए। अभी वो पूरा घूम के सारे स्थिति को देखेंगे और क्या कैसे हुआ क्या हुआ उसको ये करके फिर वो आगे बढ़ेंगे।
जिस तरह से रेस्क्यू टीम लगी हुई है इस हादसे में लोगों को निकालने के लिए, मरने वालों की संख्या भी 261 तक पहुंच गई है। क्या इन डिब्बों को भी अलग किया जा रहा है?
जी
क्योंकि तस्वीर हम देख रहे हैं क्रेन कुछ और यहाँ पर क्रेनों को मंगाया गया है।
जी, बहुत सारे क्रेन मंगाया गया है, लेकिन डिब्बे को अलग करना इतना आसान नहीं है, धीरे धीरे करके निकालना पड़ेगा क्योंकि बहुत सारे डिब्बे ऐसे हैं कि निकालने से वो खुद फिर क्रेन के ऊपर पड़ सकता है, इसीलिए चालाकी से और बहुत होशियारी से उसको निकालना पड़ता है। तो क्रेन तो बहुत सारे लगे हुए हैं, उसको धीरे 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 करके उसको उठा रहे हैं और नीचे जो लोग रह गए हैं वो जो बड़ी जो कैजुअलिटी बढ़ रहे हैं, इसीलिए बढ़ रहे हैं कि जो बॉगी को उठा रहे हैं, जो डब्बे को उठा रहे हैं, उसके नीचे भी कुछ लोग रह गए हैं। उसको निकालने के बाद ही वो डब्बा को जब जो सर्किट है तो उसके बाद वो नीचे जो आदमी रह गए उसको निकालते हैं, इसीलिए कैजुअलिटी बढ़ते जा रहा है।
ठीक है प्रताप, बने रहिएगा। तस्वीरें भी दिखा देते हैं अपने दर्शकों को। दो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, पहली और दूसरी तस्वीरें देखिए जहां लगातार रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है। कैंप 1 और कैंप 2 की ये तस्वीरें इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं। सहयोगी घटनास्थल पर हमारे साथ मौजूद है, प्रताप हमारे साथ है, जो कि हर एक जानकारी पहुंचा रहे हैं कि वहां पर इस वक्त क्या हालात है, किस तरह से रेस्क्यू ऑपरेशन कार्य में जुटी हुई है। प्रताप, इस वक्त एनडीआरएफ की टीम को हम देख रहे हैं, रेस्क्यू ऑपरेशन की पूरी टीम लगी हुई है। मुझे और बारीकी से पहले सुन लेते हैं मनोहर लाल।
एक्सीडेंट हुआ, दुर्घटना हुई, जिसमें लगभग 300 लोगों की जान चली गई।
मैं उनके प्रति अपनी श्रद्धांजलि व्यक्त करता हूं और ऐसी दुर्घटनाओं के बाद निश्चित रूप से हमारा जो डिपार्टमेंट है उसकी जानकारी तो अवश्य लेंगे ही, कोई ना कोई उसकी इंक्वायरी भी होगी ही, क्योंकि भयंकर दुर्घटना।
तो तमाम अलग अलग राज्यों के मुख्यमंत्री अपनी संवेदना व्यक्त कर रहे हैं इस हादसे को लेकर। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी भी यहां पर आई। प्रताप हमारे साथ लगातार बने, सुन लेते हैं जो चश्मदीद वहां पर थे। ये तस्वीर आपने देखी, जो लोग घायल अवस्था में हैं, जिनको वही प्लेटफॉर्म पर इलाज मुहैया कराया जा रहा है, ये उन लोगों की तस्वीर थी। प्रताप जो हमारे साथ घटनास्थल पर मौजूद हैं वो हर जानकारी दे रहे हैं। इसके अलावा पीयूष भी हमारे साथ जुड़ गए हैं इस पूरे मामले पर आगे की जानकारी देने के लिए। पीयूष, अगर बात दिल्ली की की जाए तो दिल्ली में इस पूरे मामले को लेकर पीएम नरेंद्र मोदी ने बैठक की नजर बनाए हुए हैं। कहा जा रहा है कि पीएम आज बालासोर भी पहुंचेंगे, क्या जानकारी?
बिल्कुल आपकी जानकारी सही है। आज पीएम के बालासोर पहुंचने की सूचना है कि वो वहां पर पहुंचेंगे और जो ट्रेन हादसा हुआ है वो मौका वारदात पर भी जाएंगे, हॉस्पिटल्स जाएंगे जहां पर घायलों को रखा गया है उनसे भी मुलाकात करेंगे और वस्तुस्थिति का जायजा वो मौके पर पहुंच कर लेंगे। अभी फिलहाल रेल के अधिकारियों व एनडीआरएफ के अधिकारियों के साथ उनकी एक बड़ी बैठक हुई है जिसमें गृह मंत्री अमित शाह भी मौजूद थे। क्योंकि एनडीआरएफ जो है वो सीधे तौर पर गृह मंत्रालय के अधीन आती है और शुरुआत से एनडीआरएफ की पहले 7 टीमें वहां डिप्लॉय की गई थी, उसके बाद से 2 टीमें और लगाई गई और कुल मिलाकर 9 टीमें अभी डिप्लॉय हैं। लगातार लोगों को वहां से निकालने का सिलसिला चल रहा है। 17 बोगी थी जिसमें सर्च अभियान किया गया है। 2 बोगियों के बारे में सूचना है कि वो पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो चुकी हैं, जिनसे कटिंग करके निकालने का काम जो है लोगों को वो इस वक्त चल रहा है।
ऐसे में जो ये बैठक हुई है, इस बैठक के बाद पीयूष निष्कर्ष क्या निकला है, किस तरह की मदद पहुंचाने की बात कही गई है?
देखिए, इस बैठक के बाद जितनी भी हो सकती है फिलहाल प्रथम प्राथमिकता सरकार की है कि जो घायल हैं उनको बाहर निकाला जा सके वहां से और उन्हें सुरक्षित हॉस्पिटल्स में पहुंचाया जा सके, उनका समुचित इलाज, उच्च स्तरीय इलाज की व्यवस्था की जा सके। इस बाबत सरकार ने अपने जो ऑफिशियल्स हैं उनको सूचना दी है, उनको सचेत किया है। उसके अलावा प्रधानमंत्री मौके पर जाकर वस्तु स्थिति का अवलोकन करेंगे, घायलों से मिलेंगे और उसके बाद कुछ फौरी तौर पर मदद जो है वो सरकार वहीं पर जारी कर सकती है।
ठीक है, प्रताप भी लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। प्रताप, क्या कुछ देख पा रहे हैं, मुझे बताइए, समझाइए।
में थे तो वो भी क्या डिरेल्ड हुई है ट्रेन?
हाँ, उसका भी।
डिरेल्ड हुई।
हाँ।
आपने लाइफ का ये पहली बार आपने ट्रेन
हाँ, ऐसा तो आप पहली बार हम देखे हैं, मगर ऐसा तो हम लोग मोबाइल पर देखते थे, मगर हम लोग का आँख के सामने या चाहे हमारे साथ ऐसा पहली बार हुआ।
इसकी खबर घर वालों को कैसे लगी?
हम लोग अभी नहीं दिए घर वाले को खबर, मतलब 12 बजे के बाद हम लोग दिए हैं खबर।
रात 12 बजे के बाद। आपने फोन किया या उन्होंने कॉल किया?
हम लोग फ़ोन किए तो हम अपने पहले भाई को बताएं, उसके बाद घर वालों को नहीं बताएं।
आप कहाँ से ट्रेन लिया था आपने?
हम लोग ट्रेन लिए थे, कोरामंडल लिए थे आप शालीमार से।
शालीमार से। कहाँ के हैं आप?
हम बिहार से हैं। बिहार में मझौलिया थाना, बेतिया जिला पड़ता है, गांव भानाचक पड़ता है, चेन्नई।
जाना कहाँ था आपको? तो आपने शालीमार से लिया, बिहार से कोई कनेक्टिंग ट्रेन नहीं थी?
बिहार से हम लोग को इसी से आए हैं, मिथिला से आए हैं, हावड़ा। फिर हावड़ा हम लोग मिथिला को छोड़ दिए 4 बजे भोर में, वहाँ पे गए 3:20 में वो खुलती है, तो वहाँ से हम लोग जा रहे थे चेन्नई।
तो ये रूटीन आपका हमेशा रहता है कि पहली बार ये?
नहीं, हमेशा रहता है ये, मतलब हम लोग जाते हैं तो 6 महीना काम करते हैं, या जितना दिन मन करता है साल भर 6 महीना काम करते हैं हम लोग। उसके बाद में हम लोग गांव आते हैं, फिर 2 महीना गांव में रहते हैं, उसके बाद हम लोग फिर हम लोग पलाई का काम करते हैं।
क्या काम करते हैं?
तो ये वो लोग, और देखिए लोगों ने कहा कि इस तरह के हादसे तो हम मोबाइल फोन में देखते थे, लेकिन उनको क्या पता था कि ये हादसा उनके साथ हो जाएगा। घर वालों को सूचना देने के लिए भी लोगों ने सोचा कि पहले अपने आप को संभाले, उसके बाद घर वालों को सूचना दी जाए। लेकिन जिन परिवारों ने अपने सदस्यों को भेजा है उन तक ये खबर चैनलों के माध्यम से, अखबारों के माध्यम से पता चल गई है कि जिस ट्रेन में उनके सदस्य सफर कर रहे हैं वो ट्रेन हादसे का शिकार हो गई है। पीयूष हमारे साथ बने हुए, पीयूष कुछ अहम जानकारी दे रहे हैं। पीयूष,
देखिए, अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थोड़ी देर का वक्त है जब रवाना हो रहे हैं, सीधा वो ओडिशा पहुंचेंगे और घटनास्थल पर जाएंगे, वहां पर जाकर मौके का जायजा लेंगे, उसके बाद वो अस्पताल जाएंगे, घायलों से मुलाकात करेंगे, अधिकारियों के साथ एक बैठक कर सकते हैं। इस बैठक में खुद रेल मंत्री मौजूद होंगे, उसके अलावा ओडिशा से ताल्लुक रखते हैं धर्मेंद्र प्रधान, वो मौजूद होंगे, मुख्यमंत्री के साथ भी मुलाकात की जा सकती है, बैठक में वो भी शामिल हो सकते हैं।
पीयूष ये बैठक वहीं पर होगी?
बिल्कुल, ये बैठक वहीं होगी, ओडिशा में ही बैठक होगी और प्रधानमंत्री अब अपने आवास से थोड़ी देर का वक्त है जब सीधा पालम टेक्निकल एयरपोर्ट पहुंचेंगे और वहां से रवाना हो जाएंगे।
ठीक है, बड़ी जानकारी दे रहे हैं पीयूष इस वक्त की थोड़ी देर में पीएम नरेंद्र मोदी दिल्ली से रवाना होंगे ओडिशा के लिए, क्योंकि वो बालासोर घटनास्थल पर पहुंचेंगे, स्थिति का वहां पर जायजा लेंगे, हालात क्या है, और वहीं पर एक बैठक भी करेंगे कि अभी तक क्या कुछ हुआ है। सीएम रेल मंत्री के साथ बैठक होनी है, ये बड़ी जानकारी पीयूष ने हमें दी है। प्रताप, अगर आप तक मेरी आवाज पहुंच रही है तो सवाल मेरा यहाँ पर यह था कि अब वहां क्या कुछ चल रहा है।
जी, आप अभी देख रहे हैं ये यहीं से शुरुआत हुआ था एक्सीडेंट, जहाँ वो थोड़ा आगे जो इंजन मालडब्बा के मालगाड़ी के ऊपर चढ़ गया है और यहीं से ही शुरुआत हुआ था। कितना भयानक ये जो है पहला बगी जो इतना भयानक है कि उसका नीचे से निकल आया और ये डिब्बा पूरा उलट गया है। ऐसा है कि ये डिब्बा पूरा उलट गया है, मतलब ये सीधा नहीं है। और ये बगी इस तरह का अभी भी देखिए, मैं कैमरामैन को दिखाऊंगा, अभी ये अभी बैग भी पड़ा हुआ है, अभी ये सब बैग पड़ा हुआ है और सारे चीज यहीं पे पड़ा हुआ है, जो किसका है पता नहीं है। वो अपने जान बचाने में लगे हुए हैं, लेकिन कोई अपने लगेज बैग को कोई ध्यान भी नहीं दिए हैं। आप देख सकते हैं ये रेलवे का इतना मजबूत किस तरह का कितना टूट गया है, किस तरह का हुआ है, मतलब आपको पता चल चुका होगा कि ये दुर्घटना कितना भयानक था और दर्दनाक था।
तो सहयोगी की ये रिपोर्ट आपने देखी, स्थिति वहां पर किस तरह की बनी हुई है। ये ट्रेन के डिब्बे एक दूसरे पे चढ़े हुए हैं, नीचे से लोगों को या फिर शवों को निकालना मुश्किल है और वक्त आज भी कहा जा सकता है कि पूरा दिन लगेगा क्योंकि बहुत भयानक ये हादसा हुआ है। सहयोगी नजर बनाए हुए हैं, पीयूष दिल्ली से जानकारी दे रहे हैं कि स्थिति किस तरह की हो रही है और पीएम नरेंद्र मोदी थोड़ी देर में रवाना होंगे दिल्ली से ओडिशा के लिए। अगर बात पीयूष जांच की की जाए, क्योंकि जिस तरह से ये हादसा हुआ, अब ऐसे में बहुत सवाल उठ रहे हैं। जिस कवच सिस्टम की हम बात कर रहे हैं, क्या ये कवच सिस्टम उसमें नहीं लगाया गया था जिस वजह से ये हादसा हो गया? क्या जानकारियां नहीं मिल पा रही थी स्टॉपेज को लेकर? ये तमाम सवाल जो है वो उठ रहे हैं। तो क्या जांच के आदेश दे दिए गए हैं दिल्ली से ही बैठे हुए, या सबसे पहले स्थिति को संभाला जाएगा उसके बाद जांच के आदेश दिए जाएंगे?
देखिए, सीधे तौर पर रेल मंत्री का अब तक जो भी बयान आया है, उन्होंने कहा है बाकी चीजें जांच का विषय है। निश्चित तौर पर जांच के लिए कमेटी गठित किया जाना हो या फिर जांच के आदेश दिए जाने हो, ये अपना इंटरनल मामला है रेलवे का और रेलवे की जांच जरूर होगी, क्योंकि हर हादसे की जांच होती है, हादसे के कारणों का पता लगाया जरूर जाता है, क्योंकि यही वो कारण होते हैं जिन कारणों की वजह से ये सब कुछ चीजें तय हो पाती हैं कि आखिर क्या हादसे की वजह क्या थी और किस तरह से हादसे को आगे रोका जा सकता है। तो तमाम ऐसी बातें हैं जिनको लेकर आज बैठक के बाद हो सकता है खुल के बातें सामने आए, लेकिन फिलहाल अभी जो पहला दायित्व तो है वो यही है कि जो घायल हैं उन्हें समुचित इलाज पहुंचाया जा सके। नीतू,
ऐसे में कई ट्रेनें आज कैंसिल कर दी गई हैं जो चलने वाली हैं। बात दिल्ली की की जाए तो कई ऐसी ट्रेनें दिल्ली से भी बनकर चलती हैं पीयूष, डायरेक्ट नहीं तो इनडायरेक्ट जरूर बनती है। तो क्या यहां से भी चलने वाली ट्रेनों पर असर हुआ है? क्या उसका शेड्यूल बदला गया या फिर कैंसिल किया गया है? कुछ इस तरह की जानकारी?
देखिए, बहुत सी ट्रेनों को कैंसिल किया गया है, बहुत सी ट्रेनों के शेड्यूल बदले गए हैं और फिलहाल अभी चूंकि उस रूट पर जो ट्रेनें जा रही हैं उस रूट को चूंकि बाधित कर दिया गया है, धीरे धीरे रूट खोला जाएगा क्योंकि अभी जो मलबा है, जो ट्रेन के कोचेज हैं, उन्हें हटाने का काम जो है वो चल रहा है। नीतू,
पीयूष, क्योंकि आप जानकारी दे रहे थे कि कुछ टीमें एनडीआरएफ की भेजी गई है वहां पर, जरा उनके बारे में बताइए कितनी टीमें भेजी गई हैं एनडीआरएफ की, क्योंकि कोशिश की जा रही है कि जितनी जल्दी हो सके रेस्क्यू पूरा हो और जितने लोग दबे हुए हैं उन सभी को बाहर निकाला जा सके।
देखिए नीतू, शुरुआत में 60 टीमें एनडीआरएफ की लगी थी, उसके बाद 2 टीमों को और डिप्लॉय किया गया। कुल मिलाकर 9 टीमें मौके पर मौजूद हैं जो लगातार वहां पर कटिंग करके या फिर मलबे को कैसे भी हटा के कोचेज को, जो अभी तक हमारे एनडीआरएफ के सूत्र हैं उनके हिसाब से बताया जा रहा है कि 17 कोचों का पूरी तरह से निरीक्षण समाप्त हो गया है, यानी 17 कोच जो हैं उनकी जांच पूरी कर ली गई है। 2 कोचेज के बारे में बताया जा रहा है वो पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हैं, उनकी कटिंग का काम चल रहा है, उनसे जो लोग उसमें दबे हुए हैं उन्हें निकालने की कोशिश की जा रही है। कोशिश ये की जा रही है कि मैक्सिमम से मैक्सिमम लोगों को सुरक्षित निकाला जा सके। फिलहाल एनडीआरएफ ने 40 से ज्यादा लोगों को सुरक्षित निकाल लिया है।
बिल्कुल, और जिस तरह से ये हादसा हुआ है, ऐसा हादसा पहली बार नहीं, इससे पहले भी कई भयानक हादसे हो चुके हैं। और अगर अब अभी कुछ सालों की बात की जाए पीयूष, तो जो दशहरे मेले का हादसा हुआ था पंजाब में, अमृतसर में, वो हादसा भी कोई नहीं भूला है। अब ऐसे में अब जांच का ये भी विषय उठता है कि जो ट्रेनें हैं उन, जब हाईटेक हम बात करते हैं, डिजिटल बात करते हैं, वंदे भारत ट्रेनों की बात करते हैं, तो जो हमारी पुरानी ट्रेनें हैं उनकी भी मरम्मत का या फिर उनके भी जो टेक्निकल जो चीजें हैं उनको भी दुरुस्त करने की जरूरत है अब।
देखिए, अभी ये सब कुछ कहना और ये सब बातें करना शायद उचित वक्त इन बातों का नहीं है, क्योंकि अभी तो चूंकि केंद्र सरकार हो या फिर रेल मंत्रालय हो या राज्य सरकार हो, उसकी पहली प्राथमिकता, पहला ध्यान है कि किस तरह से जो घायल हैं, जो इस घटना में हताहत हुए हैं, उन्हें निकालना और उन्हें सुरक्षित पहुंचाना, उन्हें हॉस्पिटल में पहुंचाना, उनके तत्काल प्राथमिक इलाज का। उसके बाद की जो व्यवस्थाएं हैं रेल को लेकर, रेल इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर, क्योंकि बीते 2014 के बाद से रेलवे में बहुत से सुधार हुए हैं, लेकिन आखिर कहाँ कमी रह गई, हादसे क्यों हुए? अगर मैं बात करूं तो एक बड़ा हादसा जो था वो मेरठ हरिद्वार लाइन पर हुआ था। उसके बाद से लगभग हादसों में लगाम जैसी लगी थी, कोई बहुत बड़ी संख्या नहीं आई, एक दो हादसे होते रहे, लेकिन इस बार का यह हादसा वाकई में बहुत गंभीर है। और ऐसे में साफ है कि अब सरकार को आखिर कौन सा सिस्टम डेवलप किया जाए, किस तरह से इन हादसों को रोका जा सके, इन सब बारे में सोचना होगा और तकनीक को ईजाद करना होगा, तकनीक को अपनाना होगा।
बिल्कुल, और रेल मंत्री की 5 बड़ी बातें भी अपने दर्शकों तक हम पहुंचा रहे हैं, दिखा रहे हैं कि क्या कुछ अभी तक उन्होंने कहा है। रेस्क्यू ऑपरेशन पहली प्राथमिकता है, ये हर कोई जानता है। हादसे की जांच के लिए हाई लेवल कमेटी बनेगी और वो जांच करेगी कि आखिर कैसे ये हादसा हो गया। इसके साथ ही साथ रेल मंत्री की जो अगली बात है वो ये है कि जिस तरह से ये हादसा हुआ है, अपने आप में बेहद गंभीर और दर्दनाक हादसा। रेल सेफ्टी को लेकर सवाल उठ रहे हैं। रेल सेफ्टी कमिश्नर भी अलग से जांच करेंगे कि आखिर इतनी सेफ्टी होने के बाद भी ये हादसा कैसे हो गया। और रेस्क्यू ऑपरेशन को लेकर उन्होंने कहा कि फिलहाल ये फर्स्ट प्रायोरिटी है कि रेस्क्यू ऑपरेशन जितनी जल्दी हो सके पूरा किया जाए, लोगों को बाहर निकाला जाए। घायलों का इलाज भी फर्स्ट प्रायोरिटी में रखा है उन्होंने और कहा है कि घायलों को उचित इलाज जो है वो मुहैया कराई जाए। इसके अलावा पांचवी उनकी बड़ी बात जो है इस हादसे को लेकर, इस ट्रेन हादसे को लेकर, वो ये है कि घायलों को सबसे बेहतरीन इलाज मिलेगा, ये आश्वस्त करते हुए रेल मंत्री नजर आए हैं। तो ये 5 बड़ी बातें भी हम आपको दिखा रहे हैं। इसके साथ ही साथ इस हादसे पर जो सवाल उठ रहे हैं वो सवाल भी एक बार फिर से नजर डाल लेते हैं। क्या पटरियों में पहले से कोई खामी थी, ये सवाल उठ रहा है इस हादसे को लेकर। क्या पटरियों की रूटीन जांच में लापरवाही हुई, क्या रूटीन जांच नहीं हुआ करती थी, इसकी वजह से यह हादसा हुआ, ये भी एक सवाल अपने आप में बड़ा है। और इसके साथ ही साथ इस रेल हादसे में ये भी उठ रहा है कि जिस कवच सिस्टम की हम बात करें, क्या ये सिस्टम नहीं लगाया गया था जिसकी वजह से ये हादसा हो गया। पीयूष, फिलहाल बहुत शुक्रिया इस जानकारी के लिए, आपने जानकारी दी कि दिल्ली में जिस तरह से बैठक हुई उसके बाद पीएम नरेंद्र मोदी ओडिशा के लिए पहुंचेंगे। आप नजर बनाए रखिएगा, हालात को लेकर जो अपडेट होगा अपने दर्शकों तक जरूर पहुंचाएंगे।